हेलो फ्रेंज आप सभी का स्वावित है आपके अपने यूटुब चैनल जीके दा नॉलेज में इसमें हम आज बात करेंगे जै प्रकाश नारायन तो आईए शुरूआत करते हैं जै प्रकाश नारायन जया प्रकाश नारायन के अगर जर्मिन की बात करें तो इनका जो जनम था जया प्रकाश नारायन का जनम था वो 11 अक्टूबर 1902 को हुआ था 11 अक्टूबर 1902 को हुआ था बिहार के बिहार प्राद के मुंगेर जिले में बिहार प्रांट के मुंगेर जिले में इनका जनम हुआ था जैप्रकास नाराण का जनम 11 अक्टूबर 1902 को बिहार प्रांट के मुंगेर जिले में हुआ था इसके बाद बात करते हैं इनके माता का नाम तो इनकी जो माता का नाम था वो फूल रानी था फूल रानी इनकी माता का नाम था और पिता का नाम हर्षु द्याल बाबु हर्षु द्याल बाबु हर्षु द्याल बाबु इनके पिता का नाम था हर्षु द्याल बाबु 11 अक्टूबर 1902 को जया प्रकाश नायनजी का जनम हुआ था और इनकी जो माता का नाम था फूल रानी इनकी माता का नाम था पिता का नाम हर्शु द्याल बाबु हर्शु द्याल बाबु इनके पिता का नाम था अब बात करते हैं इनके विभा की इनके विवा की बात करें तो 1920 में यानि जब ये 18 वर्षके थे 1920 में 18 वर्षके थे जब इनका विवा हुआ था विवा हुआ और विवा हुआ था प्रभावती से प्रभावती प्रभावती देवी से इनका विवा हुआ था 1920 को और ये अथारा वर्षके थे जैर प्रकाश नाराएन जी और इनकी जो पतनी थी प्रभावती ये चोदा वर्षकी थी उसके बाद बात करते हैं इनकी शिक्षा गी शिक्षा के अगर बात करें तो इन्होंने जो अपनी विदाल्य और महाविदाल्य की जो शिक्षा थी विदाल्य और महाविदाल्य विदाल्य और महाविदाल्य की जो शिक्षा थी इन्होंने पत्नासी की थी पत्नासी इन्होंने विदाल्य और महाविदाल्य की शिक्षा ग्रहन की उसके बाद 1922 को ये अमेरिका चले गए ये कहा गए अमेरिका और अमेरिका इन्होंने एम्मे की प्रिक्षा पास की एम्मे के लिए या एम्मे की प्रिक्षा पास की विदाल्य शिक्षा थी इन्होंने जो की थी वो विदाल्य और महाविदाल्य की जो शिक्षा थी वो इन्होंने पत्ना से की थी पत्ना के बाद इन्होंने 1922 को ये अमेरिका चले गए और वहाँ पर इन्होंने MA की प्रिक्षा की MA की study की, MA की तेरी की और 1922 के बाद फिर ये 1939 को वापस लोटे थे 1922 को गई थे और 1939 को वापस लोटे विडाली और माहविदाली की शिक्षा की थी 1922 को अमेरिका गई और 1939 को वापस लोटे थे इसके वज़ावाबात करते हैं इनके नारे की नारा, संपूर्ण करांती का इनों नारा दिया था संपूर्ण करांती संपूर्ण करांती का नारा दिया जया प्रकास नारायन जी ने संपूर्ण करांती का नारा दिया और यह important है, कई बार एक्जाम में पुछा भी जाता है कि संपूर्ण करांती का नारा किस ने दिया तो संपूर्ण करांती का जो नारा था वो जयापरकाश नारायन जी ने दिया था जयापरकाश नारायन ने संपूर्ण करांती का नारा दिया था इसके लावा इनके जो बच्पन का नाम था बच्पन का नाम से कायकर संबोदित के जाता था बोवल ठीक है अब बात करते हैं इनकी पुष्टक की यानी रचनाई इनों ने जो पुष्टक लिखी थी समाजवाद क्यों इनकी पुष्टक का नाम है समाजवाद क्यों ये भी important है, पुछ जाती समाजवाद क्यों के लेखा कौन है, तो समाजवाद क्यों, जया प्रकास नारायण जी ने लिखी थी, तो ये दो important है, एक इनके जो नारा है, संपॉर्ण कराम सी का नारा, जो नारा किसे ने दिया था, जया प्रकास नारायण ने, और दूसरा important है, लोगों के नायक, लोग नायक के नाम सिनको जाना जाता है, जाना जाता है, कि लोग नायक से किसको जाना जाता है, ये भी इंपोर्टेंट है, कि लोग नायक के नाम से किसको जाना जाता है, तो जया प्रकाश लारायन जी को लोग नायक के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इस राजनेती करीर के बत्रेने अब बात करते हैं कि राजनेतीक जीवन की राजनेतीक जीवन तो इन्होंने अपना जो राजनेतीक जीवन था वो उनिस सो बीस में किया था उनिस सो बीस में ऐस्योग अंदोलन ऐस्योग आंदोलन जो ऐस्योग अंदोलन चलाया गाय था माजमा गांदी जी के द्वारा उससे इन्होंने अपने राजने तेक जीवनी के सुरुआत की थी यही सांदोलन में इन्होंने भाग लिया था उसके इलाबा जब भार्त से लोटे थे मैंने बताया था 1929 को जब भार्त से लोटे वो अमेरिका से लोटे 1929 को तब जवहार लाल नहरू जिवहरलाल महरों ने इनको कहा कि आप भारती राष्ट्री कांगरेश में सामिल हो जाए कांगरेश में सामिल हो जाए और ये कांगरेश में फिर सामिल भी हो गए थे तो 1929 को आपस लोटे और JLN कांगरेश जवहरलाल महरों ने कांगरेश में लोटने के लिए कादरेशन शामिल होने के लिए कहा तो यह शामिल हुए उसके इलावा बात करते है 1921 में इन्होंने जो भार छोड़ा अंदोलन में भी भागी लिया भार छोड़ो 1921 में भार छोड़ा अंदोलन में भागी लिया तो इस दोरान इस अंदोलन के दोरान इनको जेल जाना पड़ा और जेल गए थे और 1946 को ये रिठा हो गए थे जेल से यान 1922 को गए थे जेल और 1946 को इनको छोड़ा गया मतलब चार साल ये जेल में जाकर रहे थे चार साल इनों ने अपना जीवन कारवास में बिताया भार छोड़ो अंदोलन के दोरान तो इनका तो जीवन था 1920 में ये जो थे एस वेगामदलम से इन्होंने अपनी सिर्वात की थी राजनेति करियर की उसके बाद 1939 से जब ये भार से लोटे तो ये कांग्रेस में सामी होगे और कांग्रेस में सामी होने के बाद जब 1942 को जो एस जो भार छोड़ा अमदलम चलाए महत्मा गादी ने तो उसके दोरान इनको जेल जाना पड़ा और 1916 को जेल से रहा हुए उसके लावा इन्होंने स्थापना भी की थी 1934 को 1934 को इन्होंने कांग्रेस समाजवादी पार्टी कांग्रेस समाजवादी पार्टी और 1934 को कांग्रेस समाजवादी पार्टी और 1946 को प्रजा समाजवादी पार्टी इनकी सिनों में इन्स्तापना की थी और इसके इलावा जो एक घटा हुई थी 1934 में एक और है 1934 में ये भारती ये सवदंतर भारती राजवादी से संतूष्ट महीं थे जिसके कार्णों उने राजवादी से सन्यास ले लिया राजवादी से सन्यास जब इंद्रा गांधी पर्धान मंत्री बनी तो इह सरकार है तो शरकार में क्या किया लोगों की समिश्याओं को हल नहीं किया है ये लोगों की समिश्याओं को हल करने में ऐसे फिल रहे हैं क्या रहे हैं लोगों की समिश्याओं को हल करने में ऐसे फिल रहे हैं और ऐसे फिल आमने के कारण तो बिहार के जो विद्यार्थी थी उन्होंने भरस्टाचार, महंगाई, जो बेरोजगारी है, उसके खिलाफ ये काला बजारी के खिलाफ सा खर्ष करना शुरू कर दिया जो विहार के विद्यार्थी थे, विहार के विद्यार्थी, विहार के विद्यार्थियों ने महंगाई, भ्रस्टाचारी, यानि भ्रस्टाचार, काला बजारी के विरुद्ध आंदोलम कर दिया और ये आंदोलम क्या था बिहार, राज्य, चात्र, संघर, समीति बिहार, राज्य, चात्र, संघर, समीति में ये आंदोलम क्या था इसका नेत्रिताव किया इस आंदोलम का और इसमें ही फिर से पुनाय जो राजनिती में आए उनिसो चुहित्तर को राजनिती में आए जे पी नाराय जय प्रकाष नारायन फिर से राजनिती में उतरी इन्हों ने इनके साब ने प्रस्ताव रखा इनसे मिननतेगी कि आप आए और हमारे जो अंदोलम में सही होकादे तो फिर उन्हों ने इसका नेत्ति रताव किया और उनिसो सचुहत्र को राजनिती में आए जया प्रकास नारायन जी और यह जब राजनिती में आये तो 1974 को आये थे राजनिती में और 89 को 8 अक्टूबर 1989 को इनके मिरित्य हुई इनके मिरित्य हो गई थी 8 अक्टूबर 1989 को इसके लावा एक और जो महत्वपून था कि 1998 को इनको भारत रतन दिया गया भारत रतन इनको दिया गया उननने सो अठाणिये को 1947 को जो गैर कांगर सी सर्क जो पार्टी थी यानि बीजेपी का संगतन करने में इनका महत्वपून योगदान था इनका बहुती महत्वपून योगदान था जो बीजेपी बनाए गई थी जो बीजेपी पार्टी उसको बनाने में इनका महत्वपून योगदान था और पहली गैर कांगर सी पार्टी बनाए गई थी 1977 को तो ये था जया परकास नारायन का अगर आपको ये अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सेस्क्राइब करनों ना भूले धन्यवाज चैहिए